टेस्ट हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारा compressive strength test on cement. तो compressive strength test on cement हम इसलिए करते हैं ताकि हमको स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट हम डिटरमाइन कर सके, जिससे हमें ये पता चल सके कि हमारा जो सीमेंट का क्वालिटी है वो बेटर है कि नहीं। तो इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए जिन एपरेटस की हमें आवश्यकता होती है, तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमें एपरेटस चाहिए इस Compressive Strength Test को परफॉर्म करने के लिए वो रहता है हमारा Compressive Strength Testing मशीन। वो कुछ ऐसा दिखता है। नेक्स्ट आपको जो इम्पोर्टेंट चीज़ की आवश्यकता है वो है आपका सीमेंट का सैंपल, सैंड का सैंपल, वाटर चाहिए, आपको ग्रेजुएटेड ग्लास सिलेंडर चाहिए वाटर को मेजर करने के लिए। नेक्स्ट आपको यूज़ होता है वेइंग मशीन, वेइंग बैलेंस वज़न करने के लिए। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपका क्या, क्यूब मोल्ड, सांचा, जिसमें आप क्या करोगे, क्यूब्स को बनाओगे। तो ये बोलता है कि हम स्ट्रेंथ ऑफ सीमेंट को डायरेक्टली नहीं कैलकुलेट कर सकते, इसीलिए हम उसे इनडायरेक्ट वे में कैलकुलेट करते हैं with the help of cement mortar. तो ये बोला जाता है जो सीमेंट मोटर का Compressive Strength का वैल्यू आएगा वही हमारा Compressive Strength का वैल्यू होता है, किसका, सीमेंट का होता है। आपको मैं ये डायग्राम थोड़ा ब्रीफ कर देती हूँ। ये जो कंप्रेसिव टेस्टिंग मशीन आप देख रहे हैं, ये इस लीवर से क्या होता है, ऑपरेट होता है। ये जो पार्ट है ये आपका क्या रहता है, मूवेबल रहता है, मतलब ये अपने पोजीशन से अप एंड डाउन मूव करता है। अभी ये पूरे डाउन कंडीशन में है, यहाँ पे आपका देखेंगे तो स्पेसिंग बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट जो है ये वाला जो बॉटम पोर्शन है ये अपने जगह पे फिक्स्ड रहता है, ये अपने पोजीशन से मूव नहीं होता। जैसे ही आप इस, इसे रोटेट करेंगे, ये जो यहाँ पे आपका लिवर दिख रहा है आपको, इसे आप रोटेट करेंगे तो ये जो है ऊपर की तरफ क्या होगा आपका, ऊपर की तरफ मूव होगा। और जैसे ही आप इसे, अ, रोटे क्लॉकवाइज में रोटेट करेंगे तो ये क्या है, ये जो पार्ट है ये नीचे की तरफ आपका आता जाएगा। ये जो है यहाँ से आप लोड की वैल्यू को रीड करते हैं और ये जो है इनको फिक्स करने के लिए लिवर आर्म को हम यूज़ करते हैं। और ये क्या होता है, एक पावर ऑपरेटेड एपरेटस होता है। नेक्स्ट जो इसका स्टेप है वो ये है कि हमको सबसे पहले क्या लेना है, सीमेंट लेना है, सैंड लेना है एंड वाटर लेना है। इनको आपस में मिक्स करके हमको एक अच्छा सा सीमेंट मोटर बना लेना है। मोटर का मतलब होता है आपका mixture of cement, sand and water, उसे ही हम क्या कहते हैं, मोटर कहते हैं। तो ये जो टेस्ट हम परफॉर्म कर रहे हैं, अब मेरे को, मेरे पास जो सीमेंट अवेलेबल है वो मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास ओपीसी सीमेंट अवेलेबल है, जिसका ग्रेड मैं चूज़ कर रही हूँ 33 ग्रेड ऑफ ओपीसी सीमेंट मैं चूज़ कर रही हूँ। ये अलग-अलग ग्रेड्स में अवेलेबल होते हैं। जो सैंड मैं चूज़ कर रही हूँ वो मैं स्टैंडर्ड सैंड चूज़ कर रही हूँ इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए। तो भाई मैंने सीमेंट और सैंड तो ले लिया, अब मुझे क्या करना है, वाटर कितने अमाउंट में इसमें ऐड करना है। तो ये बोलता है अब आप देखना कि यहाँ पे आपका मेंशन है कि सीमेंट आपको कितना लेना है 200 ग्राम और जो सैंड आपको लेना है वो कितना लेना है आपको 600 ग्राम। इस हिसाब से आप क्या करोगे, वज़न करके इनको एक ट्रे में आपको क्या कर लेना है, ट्रांसफ़र कर लेना है। अब आपको क्या करना है, इसमें वाटर को ऐड करना है। तो वाटर के लिए जो आप कंसिस्टेंसी चाहिए, इसका जो फॉर्मूला होगा P by four plus three, इस फॉर्मूला को यूज़ करके आपको वाटर का जो वैल्यू कैलकुलेट करना है। अब पी का मतलब होता है आपका स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी, जो हम पहले टेस्ट किए थे सेकेंड एक्सपेरिमेंट पे, जिसमें हम कैलकुलेट किए थे कि हमारा कंसिस्टेंसी ऑफ सीमेंट कितना आया, वहाँ से हमको पता चलेगा कि यहाँ पे पी का वैल्यू हमको क्या लेना है। तो या इस फॉर्मूला में आप पुट करेंगे तो आपको वाटर का जो परसेंटेज है वो मिल जाएगा और उसे ही हमको क्या करना है, इसमें ऐड करके मोटर को प्रिपेयर कर लेना है। जब हमारा मोटर प्रिपेयर हो जाएगा उसके बाद हमको क्या करना है, मोल्ड लेना है। तो जो मोल्ड हम ले रहे हैं, सांचा, ये जो मोल्ड है ये हमारा क्यूबिकल मोल्ड है, या बोल सकते हो क्यूब के शेप का होता है, जिसका लेंथ, विड्थ और डेप्थ तीनों इक्वल होता है। L is equals to B is equals to D, depth. अब बोलता है कि जो क्यूब का साइज़ हम लेते हैं Compressive Strength ऑफ सीमेंट के टेस्ट के लिए, वो हमारा रहता है क्या, 70.6 mm का हम क्या लेते हैं, अपना मोल्ड को चूज़ करते हैं। ये यहाँ पे आपका मेंशन किया है, जहाँ पे आपका एपरेटस रिक्वायर्ड है, यहाँ पे ये मेंशन किया है कि क्यूब मोल्ड का साइज़ आपको क्या लेना है। तो हम जो लेंगे इस एक्सपेरिमेंट के लिए, मैं आपको बोल रही हूँ कि आपको टोटल 9 मोल्ड लेना है, 9 मोल्ड्स। आप 9 मोल्ड लोगे और इस 9 मोल्ड में आपको क्या करना है, उस सीमेंट का जो जो सीमेंट मोटर आपने प्रिपेयर किया है उनको इन मोल्ड्स में फिलअप करना है। मोल्ड्स में मोटर को फिलअप करने के पहले इस मोल्ड में आपको क्या करना होता है, ऑयलिंग करते हैं हम। ऑयलिंग हम इसलिए करते हैं ताकि जो मोटर हमने प्रिपेयर किया है और जब हम उसे डीमोल्ड करें तो वो क्या हो, इस मोल्ड के साथ स्टिक मत हो। तो इसको आप एक स्मूथ आपका क्यूब फॉर्मेशन के लिए हम चारों तरफ क्या करते हैं, ऑयलिंग करते हैं। अब ये जो आपने 9 मोल्ड लिया, 9 मोल्ड में आपने क्या फिलअप कर दिया, सीमेंट मोटर को फिलअप कर दिया। अब जो सीमेंट मोटर आपने जो मोटर प्रिपेयर किया है उसमें जो रेशियो हम लेते हैं वो रहता है हमारा क्या, वन इस टू थ्री का। अगर आप एक बकेट सीमेंट ले रहे हो तो आपको 3 बकेट क्या लेना है, सैंड को लेना है। और वाटर का कितना क्वांटिटी लेना है ये मैं आपको P by four plus three से आपको डिटरमाइन करना है। तो ऐसे हम क्या करते हैं, अपना मोटर को प्रिपेयर करते हैं। उसके बाद आपको उन मोल्ड्स में क्या करना है, उस मोटर को फिलअप कर देना है।
और उसके बाद उसको 24 घंटे के लिए एज it is एक जगह पे उसको बिना डिस्टर्ब किए आपको रख देना है। Next day after 24 hours आपको क्या करना है, उन आ, सारे जो क्यूब्स हैं उनको अनमोल्ड करना है, मतलब मोल्ड से क्यूब्स को बाहर निकालना है और सारे जो नाइन क्यूब्स आपने प्रिपेयर किए हैं उसे आपको पानी के अंदर डुबा देना है। That means you have to submerged all the nine cubes in the lab. और आपको ये ध्यान रखना है कि वहाँ जहाँ पे आपने इनको सबमर्ज कंडीशन पे रखा है वहाँ का टेम्परेचर में ज़्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए। आफ्टर ये जो टेस्टिंग होता है हम तीन दिन, सात दिन और अट्ठाईस दिन में करते हैं। इसका मतलब ये है कि हम जो नौ सैंपल प्रिपेयर किए हैं, टोटल हमने नाइन सैंपल प्रिपेयर किया है। इन नाइन सैंपल में से पहला कोई भी तीन सैंपल हम निकालेंगे और इसे पानी से बाहर और इसे तीन दिन के बाद हम Compressive Strength Testing मशीन में इसका टेस्टिंग करेंगे। तो अब कितना बच गया आपका, छः सैंपल पानी के अंदर अभी भी सबमर्ज्ड कंडीशन में। नेक्स्ट जो फिर तीन सैंपल है उसे हम क्या करेंगे आपका सात दिन के बाद पानी से बाहर निकालेंगे और उसे Compressive Strength Testing मशीन में टेस्ट करेंगे। बचा हुआ जो तीन है सैंपल उसे हम 28 दिन के बाद आपका पानी से बाहर निकालेंगे और Compressive Strength Testing मशीन में उसकी टेस्टिंग करेंगे। तो ये जो टेस्टिंग होगा आपका तीन दिन, सात दिन और 28 दिन में होता है। अब क्या होगा, आपको क्या करना है, उस मशीन में ये जो पोर्शन मैंने बताया था ये मूव हो जाता है और ये जो पोर्शन रहता है आपका फिक्स्ड रहता है। तो इनके बीच में आपको इसको ऊपर की तरफ मूव करके इस क्यूब को यहाँ पे प्लेस करना है और फिर इसे धीरे से आपको नीचे ये इस सरफेस तक लाके स्टॉप कर देना है। यहाँ पे जब ये पहुँच गया अपर पार्ट, then आपको यहाँ से स्विच ऑन करना है। स्विच आप ऑन करोगे तो धीरे धीरे ये क्या करेगा, लोड इस पे क्यूब पे देता जाएगा। एक टाइम तक ही ये जो क्यूब है वो लोड ले पाएगा और जब वो लोड लेने की क्षमता उसमें ख़त्म हो जाएगी तो आप देखोगे कि आपके क्यूब में ऐसे क्रैक्स आ जा रहे हैं। जिस पॉइंट पे आपके क्यूब में क्रैक्स डेवलप हो गए उस पॉइंट पे आपको इस मशीन को ऑफ कर देना है और रेट ऑफ लोडिंग को भी आपका स्टॉप कर देना है। अब रेट ऑफ लोडिंग हम किस रेट से लोड को अप्लाई करेंगे इसमें, तो ये स्टार्ट तो होगा हमारा ज़ीरो से और ये जो रेट ऑफ लोडिंग रहता है हमारा हम देते हैं क्या 35 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर पर मिनट के हिसाब से हमको क्या करना है, इस पे लोडिंग हमको देना है। अब ये बोलता है कि अब आपने लोडिंग दिया, अब क्या हुआ, जिस पॉइंट पे आपका क्रैक डेवलप हुआ आपने ऑफ कर दिया, तो अब आप वैल्यू नोट कर लेना, वो मशीन में आपको रीडिंग शो कर देगा कि कितने लोड पे ये जो क्यूब है वो ब्रेक हो गया।
तो वहाँ से आपको लोड की वैल्यू मिल जाएगी। अब इसका ऑब्जर्वेशन टेबल देखते हैं। ये सात दिन और अट्ठाईस दिन के लिए, यहाँ पे आप थ्री डेज़ के लिए भी क्या कर सकते हो, रीडिंग का के लिए यहाँ पे आपको तीन लाइन ड्रॉ करना है, इसमें नहीं किया है, आप कर सकते हो। तो ये बोलता है सबसे पहले क्या लेना है आपको, वेट ऑफ सीमेंट क्यूब। आपने जो क्यूब बनाया था उसका वज़न आपको क्या करना है, यहाँ पे नोट करना है। मैंने कहा था तीन दिन के लिए आप तीन क्यूब प्रिपेयर करोगे, सात दिन के लिए तीन क्यूब प्रिपेयर करना है और अट्ठाईस दिन के लिए तीन क्यूब हमको प्रिपेयर करना है। तो तीनों का वज़न आपने क्या किया, यहाँ पे नोट डाउन कर लिया। अब नेक्स्ट है आपका cross sectional area. Cross sectional area का मतलब ये होता है कि ये जो आपका क्यूब है इसका एरिया कितना है। तो आपको पता है कि क्यूब है तो क्या होगा, length is equals to B is equals to D. तो इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी। तो आपका लेंथ कितना है, seventy point six M M into seventy point six M M. तो यहाँ से आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया निकल आएगा इन तीनों के लिए, जो कि सेम होगा। नेक्स्ट है आपका लोड। लोड में आप ये नोट करोगे कि कितने लोड पे ये जो क्यूब्स हैं वो क्रैक हुए हैं। अब Compressive Strength आपको डिटरमाइन करना है, तो Compressive Strength का फॉर्मूला होता है आपका compressive strength is equals to load upon surface area, या उसी को आप क्रॉस सेक्शनल एरिया भी बोल सकते हो। हम सरफेस एरिया बोलते हैं। लोड आप यहाँ से पे जो आपने ये जो वैल्यू नोट किया था उसको आपको डालना है और आपका सरफेस एरिया में यहाँ जो क्रॉस सेक्शनल एरिया का जो आपको वैल्यू है उससे आपको डिवाइड कर देना है। तो load upon cross sectional area करोगे तो आपका Compressive Strength का वैल्यू निकल जाएगा न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में। ये तीनों का जो वैल्यू आएगा उनमें से जो एवरेज वैल्यू आएगा उसे आपको यहाँ पे नोट डाउन करना है। सिमिलर मैनर में आप जो तीन सैंपल है उसको 28 दिन के बाद टेस्टिंग करोगे और तीन सैंपल को आप तीन दिन के बाद ये टेस्टिंग को परफॉर्म करोगे। अब मैं आपको एक स्टैंडर्ड वैल्यू बता देती हूँ कि ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के का अगर हम टेस्टिंग कर रहे हैं 33 ग्रेड का, तो ये बोलता है कि तीन दिन में उसका जो स्ट्रेंथ है वो आना चाहिए आपका 16 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आना चाहिए और सात दिन में आना चाहिए 22 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आना चाहिए, that is 22 newton पर एम एम स्क्वायर आना चाहिए। और 28 दिन में आना चाहिए आपका 33 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का स्ट्रेंथ का वैल्यू आना चाहिए। अगर आपका इसी के अकॉर्डिंग वैल्यू आ रहा है that means आपका जो सीमेंट है वो बेटर क्वालिटी का है। नेक्स्ट जो है ये तो मैंने ओपीसी के लिए बताया। अब जो जैसे बहुत different types of cement available है मार्केट में, जैसे हो गया आपका पोजोलाना पोर्टलैंड सीमेंट, इसके लिए तीन दिन में भी इसका और ऑलमोस्ट ओपीसी का दोनों का वैल्यू क्या होता है, सेम होता है। तो ये बोलता है कि आपका जो कभी-कभी अगर आप मान के चलो रैपिड हार्डनिंग है तो रैपिड हार्डनिंग क्या करता है, आपका डे वन में ही बहुत सारा स्ट्रेंथ आपके स्ट्रक्चर को प्रोवाइड कर देगा। तो रैपिड हार्डनिंग सीमेंट को यदि आप यूज़ कर रहे हो तो वो आपका डे वन में कितना दे देता है, sixteen newton per M M square का स्ट्रेंथ दे देता है और डे थ्री में वो दे देता है twenty seven point three newton per M M square का स्ट्रेंथ दे देता है। तो ये डिपेंड करता है टाइप ऑफ सीमेंट के ऊपर आपका Compressive Strength का वैल्यू। तो यहाँ पे आपको रिजल्ट में नोट कर देना है कि एवरेज जो वैल्यू तीन दिन, सात दिन और अट्ठाईस दिन में जो आएगा। और यहाँ पे आपका प्रिकॉशन में बोला है कि फर्स्ट पॉइंट में कि आपका ऑयलिंग करना मस्ट है मोल्ड को बिफोर आपका pouring the mortar into the mould. Next है आपका वेइंग, जो भी आप वज़न ले रहे हैं आपको एक्यूरेटली लेना है। थर्ड पॉइंट बोल रहा है जो टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी है वो मस्ट बी कंट्रोल, मतलब आप ऐसी जगहों जगह पे ये टेस्ट को परफॉर्म करोगे जहाँ टेम्परेचर वेरिएशन आपका कम हो। नेक्स्ट है आपका increase the load gradually during testing. ये बोलता है कि अगर जहाँ पे आप टेस्ट परफॉर्म कर रहे हो या बोल सकते हो जब आप क्यूब को Compressive Strength Testing मशीन में प्लेस करते हो तो जब हम लोड अप्लाई करते हैं तो हमको लोड को ग्रेजुअली अप्लाई करना है। ग्रेजुअली का मतलब है धीरे-धीरे हम लोड की वैल्यू को बढ़ाते जाएँगे, हमको सडन लोड को नहीं बढ़ाना है हमारे क्यूब में। तो ये जो टेस्ट है I hope कि आपको Compressive Strength का जो टेस्ट है वो क्लियर होगा। अगर आपको अभी भी कहीं पे डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.